Hello guys, welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे कि नेसेसिटी ऑफ tender क्या होता है। तो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर दिया था कि tender होता क्या है, tender क्यों इनवाइट किया जाता है। तो आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे नेसेसिटी ऑफ tender, tender की क्या ज़रूरत होती है। Tender अगर हम लोग नहीं निकालेंगे तो क्या फ़र्क पड़ता है, और अगर निकालेंगे तो क्यों निकालते हैं, इसका क्या ज़रूरत होता है, इनवाइट क्यों करते हैं हम लोग tender का, नेसेसिटी ऑफ tender. तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि इसका नेसेसिटी क्या होता है। तो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस भी किया था कि tender होता क्या है, तो एक बार फिर से डिस्कस कर देते हैं कि tender क्या होता है। Tender एक इनविटेशन है कॉन्ट्रैक्टर के लिए, जो कि किसी भी कॉन्ट्रैक्टर को वर्क करने के लिए इन्फॉर्म किया जाता है। किसी भी काम को करने के लिए to execute the work invite the contractor. तो किसी भी काम करने के लिए, काम को करने के लिए कॉन्ट्रैक्टर को जब इनवाइट करते हैं तो ये जो प्रोसेस होता है इनविटेशन का, उसी को हम लोग tender बोलते हैं। इसको न्यूज़पेपर में या और भी बहुत सारा मीडियम है, उसी के अकॉर्डिंग क्या क्या आता है, इनवाइट किया जाता है। तो आज इस लेक्चर में हम लोग देखते हैं कि नेसेसिटी ऑफ tender क्या-क्या हो सकता है। तो नेसेसिटी क्या होगा, चीप एंड बेस्ट वर्क करने के लिए tender को इनवाइट किया जाता है। और एस्टिमेटेड लिमिट में टाइम एंड फाइनेंस को देखते हुए कि हमारा टाइम का लिमिट क्या है, अमाउंट क्या है, तो उसी के अकॉर्डिंग क्या होता है, एस्टिमेटेड लिमिट में काम को करने के लिए tender को इनवाइट किया था। तो ये सब नेसेसिटी है tender का। तो जब हम लोगों को सस्ता काम एंड अच्छा काम करना रहता है तो इसके लिए tender को इनवाइट किया जाता है। तो ये नेसेसिटी ऑफ tender है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि tender हम लोग क्यों इनवाइट करते हैं। Tender के लिए कोई भी, या फिर गवर्नमेंट ही हो, तो बड़ा-बड़ा बिल्डर हो, तो बड़ा-बड़ा बिल्डर भी अपना कॉन्ट्रैक्ट लेती है। इसके बाद वो भी स्मॉलेस्ट पीस वर्क्स के लिए क्या करती है, छोटे-छोटे कॉन्ट्रैक्टर को tender इनवाइट करती है। या फिर बड़ा कंपनी है, एन एच ए आई है, तो वो भी tender देती है छोटे-छोटे कंपनी को। National highway authority of India, airport authority of India, तो वो सब भी tender क्या करती है, निकालती है। तो ज़्यादातर जो है tender गवर्नमेंट में ही दिया जाता है, बाकी तो कॉन्ट्रैक्टर खुद ही अपना वर्क मैनेज करके करवा लेती है। तो नेसेसिटी ऑफ tender जो है वो मेन पर्पस इसका जो है चीप एंड बेस्ट वर्क करने के लिए tender को इनवाइट किया जाता है। और finance, limitation of finance, estimated time, तो टाइम का एस्टिमेशन को देखते हुए कि हाँ हमारा टाइम का एस्टिमेट जो है वो एक मंथ है या फिर फिफ्टीन डेज है, इसी के अंडर में इसको का, इस काम को कंप्लीट करना है और हमारे पास पाँच लाख अमाउंट है, तो उसको देखते हुए क्या क्या आता है, tender को इनवाइट किया जाता है। तो estimated limit and टाइम एंड फाइनेंस के अंडर में जो वर्क, जब वर्क कराना पड़ता है तो हम लोग tender इनवाइट करते हैं। नेसेसिटी ऑफ tender यही होता है। तो जनरली जो tender इनवाइट किया जाता है तो वो चीप एंड बेस्ट वर्क करने के लिए tender को इनवाइट किया जाता है। तो अब हम लोग लैंग्वेज में देखते हैं कि tender होता क्या है। सेम अभी जो चीज़ हम डिस्कस किए लैंग्वेज में भी वही सेम चीज़ आपको मिलेगा। तो देखते हैं, Tenders are invited because once the owner has decided to proceed with the work and when all the preliminaries are completed. तो tender जो इनवाइट किया था because once the owner has decided to proceed with the work and when all the preliminaries are completed. जब पूरा प्राइमरी स्टेज जो होता है वो जब हो जाता है कि हाँ हमको इतना काम करना है, सपोज अगर वन स्टोरी बिल्डिंग बनाना है या थ्री स्टोरी बिल्डिंग बनाना है, तो हमारा पूरा प्लानिंग जब सेटअप हो जाता है कि इतना अमाउंट हमको इन्वेस्ट करना है, इतना दिन हमारे पास टाइम है, तो ये सब सारा सेटअप को देखते हुए, प्लानिंग को देखते हुए tender को इनवाइट किया था। जब प्रिलिमिनरी इन्फेक्शन, इंस्पेक्शन या फिर आप बोल सकते हैं कि प्रिलिमिनरी स्टेज जो होता है वो सारा कंप्लीट हो जाता है, इसके बाद tender को इनवाइट किया जाता है। तो ये क्या है, नेसेसिटी ऑफ tender है। तो मेनली जो नेसेसिटी ऑफ tender है तो वो चीप एंड बेस्ट वर्क करने के लिए tender को इनवाइट किया जाता है। मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूँ, रिपीट इसलिए कर रहा हूँ कि ताकि आपको समझ में आ जाए कि नेसेसिटी ऑफ tender क्या होता है। चीप एंड बेस्ट वर्क कराने के लिए tender को इनवाइट किया जाता है। तो नेक्स्ट पॉइंट जो है, the primary objective of tendering is to select the main contractor to undertake the construction phase of the project. क्या कहता है कि the primary objective of tendering, तो प्राइमरी जो ऑब्जेक्टिव है, एम है, इनिशियल एम जो रहता है to select a main contractor, जो बड़ा बड़ा कॉन्ट्रैक्टर है जो अच्छा काम करता है उस कॉन्ट्रैक्टर को सेलेक्ट करने के लिए to undertake the construction phase, और उसको अंडरटेक करने के लिए प्रोजेक्ट का जो वर्क है उसको देने के लिए क्या किया जाता है, tender को इनवाइट किया जाता है। तो इसीलिए जो tender है वो नेसेसरी है। तो नेक्स्ट पॉइंट जो है वो देखते हैं हम लोग। Legally this is an attempt to ascertain if an offers can be received from interested builders to execute the work within the estimated limit of time and finance. अभी जस्ट हम डिस्कस किए कि estimated limit of time and finance में अगर कोई वर्क कराना है हम लोग को तो हम लोग लीगली क्या करते हैं, tender इनवाइट करते हैं। तो ये सब नेसेसिटी ऑफ tender है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में आप लोगों के साथ मिलते हैं न्यू टॉपिक्स जो है वो टाइप्स ऑफ tender, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तब तक के लिए बाय।